उफ, इसकी तो मारे से जन्म जन्म की दुश्मनी है। जी भर के अपने कमीने पंती की कमाई को निहारने भी नहीं देती। अरे ऐसे घूर के कहीं देख रही है मणे?
पीछे कहीं छुपा के रखा है?
आइए ये देख, कहीं नहीं।
सुनिए जी,
हाँ बोलो।
जरा रघु को फोन तो लगाओ। पूरे परिवार को रघु की और बेबी जी की घनी चिंता हो रही है। जरा देखो तो बच्चे कहां तक पहुंच गए।
ये बच्चे मजे कर रहे होंगे और क्या कर रहे होंगे। लेकिन एक बात बता, रघु तो थारा बेटा है, लेकिन यो राणा जी की पोती थारी बच्ची कब से हो गई?
थे ना समझोगे ये सब। या बातें तो बाद में भी होती रहेगी। एक बार हमारे रघु से बात करा दो, तुम्हारे दिल को तसल्ली हो जाएगी। और फिर रघु को भी तो चिंता होगी अपने परिवार की, उसको बता देना इठे सब ठीक ठाक है।
ठीक है, तू बोल दिए तो फोन मिला देता हूँ।
जी वो मैं विंडोज चेक कर रहा था कि इनके लॉक ठीक हैं कि नहीं।
रघु, एक काम था।
हो जाएगा बेबी जी।
रघु, अगर Daaju के गुंडे हमें ढूंढते ढूंढते यहां तक आ गए तो वादा करो, वादा करो कि तुम हमारी चिंता किए बिना यहां से चले जाओगे।
बेबी जी, बेबी जी आप क्या कह रही हैं? ये काम मुझसे नहीं होगा बेबी जी।
क्यों रघु? आज से पहले तो तुमने हमारा कोई भी काम करने से मना नहीं किया।
हाँ बेबी जी, लेकिन मैं आपको मुसीबत में अकेले छोड़ के नहीं जा सकता। बेबी जी मैं जानता हूँ मालिक साहब हम दोनों से नाराज हैं, लेकिन जब तक उनकी गलतफहमी दूर नहीं हो जाती, वो आपको अपने पास नहीं बुला लेते, तब तक आप मेरी जिम्मेदारी है बेबी जी। और मैंने आज तक अपनी जिम्मेदारी से मुंह नहीं फेरा।
Hello
hello बेटा रघु, सब ठीक ठाक है ना? ठीक से पहुंच गए ना?
बापू, आपने एक ही रूम क्यों बुक करवाया?
अरे चिंता की बात कोनी, अभी तो थे दोनों मियाँ बीवी हो, एक ही कमरा मिला तो परेशानी की बात कोनी।
घर पे सब कैसे हैं?
अरे तू यहाँ की फिक्र चिंता छोड़ के आराम से रहो, मैं हूं ना यहाँ, सब संभालूंगा।
माने फोन दे दो, माने रघु से बात करनी है।
अरे पर मारे को तो बात करने दे। अरे देख थारी माँ फोन छीन रही है, देख छीन ली छीन ली।
हाँ बेटा, तू ठीक तो है ना? और बेबी जी वो भी ठीक है?
माँ हम ठीक हैं, आप लोग अपना ध्यान रखिए।
हाँ बेटा, तू हमारी चिंता ना कर, अब बीच बीच में फोन करते रहना। हाँ, बाकी सब ठीक है?
हाँ माँ।
अच्छा, फिर मैं फोन रखूं?
हाँ माँ।
दीदी इतनी जोर से बाल मत खींचो ना।
अरे खींचू नहीं तो काय करूं, अपने बाल देखे ऐसे रूखे हो रहे हैं जैसे लोहे के तार।
क्या भैया आज पूरे दिन भर चाय ही पीते रहोगे क्या? हॉस्पिटल नहीं जाओगे अपने काम पर?
अरे गिन्नी, वो आज घर से बाहर जाने में खतरा है ना, पता नहीं राणा साहब के गुंडे कहाँ पे छिपे हों।
ये तो साफ साफ चीटिंग है। हम लोग तो कैदियों की तरह इस घर में क्लोजिंग हो गए, सब खिड़की दरवाजे बंद करके।
सब कहाँ भाभी, अभी अभी तो आपने एक खिड़की खोली अपनी एयर कंडीशनिंग के लिए। <laughs>
You shutting up. वैसे माँ जी, आपको ना मुझे रघु भैया और मेमसा के साथ रिजॉर्ट में सेंडिंग करना चाहिए था, उनकी टेक केयरिंग करने के लिए। उन दोनों की टेक केयरिंग करने के साथ साथ मैं भी कितने मजे मारती हूँ उस रिजॉर्ट में, स्विमिंग पूल, डांसिंग और पता है माँ जी।
बस माया, रघु और शिवानी के बारे में घनी बात करने की जरूरत कोनी। अगर किसी ने सुन लिया ना रघु और शिवानी कहाँ है तो मुसीबत हो जाएगी।
जी साहब जी, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। बस्ती के कई लोगों से पूछताछ भी की हमने, पर अभी तक बस यही पता चला है कि रघु और शिवानी घर पर नहीं है, कहीं गए हैं। नहीं साहब जी, घर वाले भी किसी को कुछ नहीं बता रहे। अब आगे क्या करना है? ठीक है साहब जी, जब तक उन दोनों का पता नहीं चल जाता हम यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे।
बेबी जी कुछ काम है?
रघु, Daaju ने गुंडे तुम्हें मारने के लिए भेजे, हमें नहीं। बाहर क्यों खड़े हो?
नहीं कुछ नहीं बेबी जी, मैं ऐसे ही।
अंदर आओ, अंदर आओ। रघु, तुम्हारा फोन कहाँ है? Daaju का नंबर मिलाओ।
बेबी जी मालिक साहब का नंबर किस लिए?
रघु, हमने सोच लिया है, अगर हम ऐसे ही यहाँ पर बैठे रहे तो Daaju गुस्से में आकर तुम्हें और तुम्हारे परिवार वालों को नुकसान पहुंचा सकते हैं, और हम ये सब जानते हुए ऐसा हरगिज नहीं होने देंगे। इसलिए हमने सोच लिया है कि हम अभी Daaju से बात करेंगे और उन्हें हमारी बात सुननी ही पड़ेगी।
बेबी जी मालिक साहब पहले इतने गुस्से में है।
रघु, हम तुम्हारी कोई बात नहीं सुनना चाहते, बस उनका फोन मिला के दो।
बेबी जी मालिक साहब।
फोन मिलाओ रघु।
दादाजी जूस पी लीजिए।
नहीं, कुछ नहीं चाहिए हमें।
दादाजी भूखे प्यासे ऐसे बैठे रहेंगे तो आपकी तबीयत और खराब हो जाएगी। दादाजी एक मिनट, मैं देखता हूँ। अननोन नंबर है, मैं देखो ना किसका फोन है।
हेलो Daaju, Daaju हम शिवानी बोल रहे हैं। Daaju प्लीज फोन मत काटिएगा, हमें आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। Daaju, Daaju जो भी हुआ उसमें रघु और उसकी family की कोई गलती नहीं है। Daaju आपको सजा ही देनी है तो हमें दीजिए, लेकिन प्लीज रघु और उसकी family को कुछ मत कहिए। Daaju वो लोग बहुत अच्छे हैं, उन्होंने हमारा बहुत ख्याल रखा है। Daaju हम जानते हैं कि आप हमसे नाराज हैं और जब तक आप नहीं कहेंगे हम तब तक घर नहीं आएंगे, लेकिन Daaju आप हमारा गुस्सा रघु की family पर मत निकालिए।
किसका फोन है?
Daaju हमारी बात समझने की कोशिश करिए। Daaju, हेलो Daaju.
वो किसी का नहीं, रॉन्ग नंबर था दादाजी।
सब कुछ गलत ही तो हो रहा है आजकल। देखा नहीं आप लोगों ने, रघु का बाप क्या कह के गया कि शिवानी हमसे नफरत करने लगी है। हम मानते हैं कि हमने गुस्से में, अनजाने में, न जाने क्या कुछ कह दिया उसे। इसका मतलब ये तो नहीं कि बचपन में वो भी तो गलतियां करती थी और हम माफ कर देते थे उसे।
दादाजी, बचपन की बात अलग थी, लेकिन शिवानी अब बड़ी हो चुकी है। आपने तो जिंदगी देखी है। ऐसी उम्र में अगर किसी को प्यार हो जाता है तो उसके लिए बाकी चीजों की अहमियत कम हो जाती है। मुझे तो लगता है कि शिवानी के मन में रघु के लिए पहले से ही कुछ था, इसलिए उसने सिचुएशन को घुमा फिरा कर रघु से शादी करने का प्लान किया। अभिमन्यु तो सिर्फ एक बहाना था दादाजी।
रुको, हम शिवानी से नाराज जरूर हैं, लेकिन इतना भी नहीं कि आप उसके बारे में कुछ भी कहें और हम सुने।
पर दादाजी, शिवानी के बारे में ऐसी बातें करते हुए मुझे भी बुरा लग रहा है, लेकिन जरा सोचिए, अगर शिवानी ने रघु के साथ झूठ मूठ शादी की होती तो वो उसके साथ हनीमून, मेरा मतलब है वो घूमने फिरने क्यों जाती? और फिर जब आपने रघु के बाबूजी को फोन करके मैसेज दिया कि आप उसे लेने आ रहे हैं, तो उसने आपका इंतजार क्यों नहीं किया? दादाजी, क्या आपको नहीं लगता कि वो जानबूझकर वहां से चली गई ताकि उसे रघु को छोड़कर आपके साथ ना आना पड़े?
नहीं नहीं भाभी साहब, ऐसा नहीं है। बेबी जी का फोन आया था, वो कह रही थी कि वो।
एक मिनट पन्ना दाई, हम जानते हैं कि आप हमेशा इस परिवार के बारे में अच्छा ही सोचती हैं, लेकिन आपको पूरी बात समझ में नहीं आएगी, इसलिए बेहतर होगा कि आप हमारे घर के मामलों से दूर ही रहें।
और सबसे बड़ी बात तो यह है दादाजी कि आपकी वसीयत के हिसाब से सब कुछ ऑलरेडी उनको मिल ही चुका है, तो फिर भला उन्हें किस बात की चिंता होगी?
अरे हद करती हो तुम, वसीयत बनाने से क्या होता है? जब तक दादाजी हैं सारी जायदाद दादाजी की है, और दादाजी जब चाहें अपनी वसीयत बदल सकते हैं।
बस बहुत हो गया, अब हम इस बारे में और कुछ नहीं सुनना चाहते हैं और आप प्लीज यहां से चले जाइए। आप
चलिए पन्ना ताई, दादाजी को आराम करने दीजिए, चलिए।
शिवानी,
नहीं खाना तो नहीं खाना।
रुक निशी, अरे रुक तो सही।
अरे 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 निशी, आप तो गुड गुड गर्ल हो ना, तो फिर क्राइम क्यों कर रहे हो?
अरे काय बताऊं, दिमाग खराब कर रखा है इस छोरे ने। कहती बेबी जी मामी जी के हाथ से खाऊंगी। अब मैं कट्टे से लाऊं थारी बेबी जी मामी जी को। खा रहे चुपचाप खाना।
मुझे नहीं खाना। जब भी मैं स्कूल गई थी तभी अपने बेबी जी, मामी जी और मामा को क्यों भेज दिया? उनको अभी बुलाओ तो फिर ही मैं खाना खाऊंगी।
ओहो, 2 दिन में बेबी जी से इतना प्यार हो गया। कोई बात नहीं निशी, हमें पहले पता होता तो हम आपको उनके अटैची में पैक करके उनके साथ जयपुर भेज देते। गिनी।
एक बात में बात समझ में ना आवे थाने, कहियो तो ना रघु और शिवानी कठे गए हैं, इसकी चर्चा करने की जरूरत कोनी। दीवारों के भी कान होवे हैं, अगर किसी ने गलती से भी सुन लिया ना तो मुसीबत हो जावेगी।
सॉरी।
आगे सुधार रखना, किसी को पता नहीं चलना चाहिए रघु और शिवानी कहाँ है, समझे?
ठीक है माँ।
थे सब लोग भी ध्यान रखो।
बेबी जी, आप वॉशरूम में जाइए, मैं बाहर जाके देखता हूँ।
नहीं, हम कहीं नहीं जाएंगे।
जी कैसी बात कर रही हैं आप? वॉशरूम में जाइए ना, मैं देखता हूँ दरवाजे में।
रघु, हमने कहा ना कि हम नहीं जाएंगे।
बेबी जी आप अपने जादूगर की बात नहीं मानेंगी, प्लीज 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 जाइए, मैं देखता हूँ। सोच क्या नहीं है, जाइए ना।
Hello sir, sorry to disturb you.
जी जी कोई बात नहीं, बताइए ना क्या बात है।
जी मैं आपको ये बताने आया था कि हमारे रिसोर्ट में बहुत सारे कपल्स आके ठहरे हुए हैं और उन सब के लिए हमने आज रात एक स्पेशल पार्टी का अरेंजमेंट किया है और मैं खुद आप दोनों को पर्सनली इनवाइट करने आया हूँ।
माफ कीजिए पर हम पार्टी में नहीं आ पाएंगे।
I will not take no for an answer sir. Ma'am, आप सर के साथ जरूर आइएगा हमारे पार्टी में, हमें बहुत अच्छा लगेगा। एंड सर, आप दोनों का मन भी बहल जाएगा।
बात तो सही कह रहे हैं, वैसे भी यहाँ बेबी जी कमरे में बैठे बैठे एकदम मायूस हो गई हैं, पार्टी में जाएंगी तो उन्हें अच्छा लगेगा।
क्या सोच रहे हैं आप सर? आप दोनों पार्टी में आ रहे हैं ना?
जी
thank you.
हमें नहीं जाना पार्टी शार्टी में।
बेबी जी क्यों नहीं जाना आपको? बेबी जी पहले भी तो आप जाती थी ना फ्रेंड्स के साथ पार्टी के लिए, काफी दिन हो गए हैं आप कहीं भी नहीं गई। मुझे लगता है अगर आप आज पार्टी में जाएंगे ना आपको बहुत अच्छा लगेगा।
अच्छा, अभी तो तुमने खुद ही उसे मना किया, तो फिर क्या हुआ?
मैं आपके चेहरे पे वो पहले जैसी खुशी देखना चाहता हूँ। बेबी जी मैं नहीं चाहता कि आप सारा दिन इस कमरे में बैठ के आंसू बहाएं, इसीलिए मैं।
इतना सब कुछ हो गया, लेकिन फिर भी तुम्हें सिर्फ हमारी खुशी की परवाह है रघु। अरे पार्टी के लिए तो हमें पार्टी ड्रेस चाहिए होगी, वो कहां से आएगी?
हो जाएगा बेबी जी, आप मुझे 2 मिनट दीजिए, मैं आता हूँ।
क्यों भाई बाबू राम? अरे मैंने सुना है राणा साहब ने रघु को मरवाने के वास्ते गुंडे भिजवाए।
हाँ, की छोटी बेटी गिन्नी कह रही थी किसी से।
अरे भेज दे तो भेजने दे गुंडे। <laughs> राणा जी और उसके 50 गुंडे मिलके भी खोजेंगे ना, हमारे रघु का कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। काहे कि मैंने रघु को ऐसी जगह छुपा रखी है कि तक पहुंचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन।
अरे बाबूराम, तूने राणा साहब को कहीं थाने का सिपाही समझ रखा है? अरे रघु को तलाशने के वास्ते गली गली छान मारेंगे वो। हाँ
अरे जब वो यहाँ है ही नहीं तो खोजेंगे कहीं।
है ही नहीं मतलब कठे चला गया। <laughs> देख मैं किसी को कहूंगा कौन नहीं, बता देख दारू के सब बोलना।
ये बात है तो सुनो, वो जयपुर की गोल्डन लीफ होटल है ना, होटल, वहां भेज दियो मैंने रघु को और राणा जी के कुत्ते को। Golden leaf hotel.
Raghu का पता चल गया है भाई जी, जयपुर में गोल्डन लीफ होटल में।
Very good. अपने आदमियों को तैयार करो, हम अभी के अभी जयपुर के लिए निकल रहे हैं।
जी भाई जी।
भाग कर भी बच नहीं पाओगे रघु, तुम वहां बेखबर बैठे हो और मैं तुम्हारी मौत का फरमान लेकर आ रहा हूं।